हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं alprasafe 0.5 mg tablet के बारे में। सबसे पहले जान लेते हैं alprasafe टैबलेट मार्केट में किन अदर नामों से अवेलेबल है। तो आप इसे alprax 0.5 mg tablet के नाम से भी खरीद सकते हैं, बेसिक्विल टैबलेट 0.5 mg के नाम से भी मिलती है, पैसिफिक 0.5 mg tablet के नाम से, ट्रैंक्विल 0.5 mg and Xanax 0.5 mg के अदर नामों से ये मार्केट में आपको मिल जाएगी। अगर हम बात करें alprasafe 0.5 mg tablet के यूज़ की, तो ये panic disorder and anxiety disorder को ट्रीट करने के लिए यूज़ होती है। अगर आप इसका यूज़ कर रहे हैं तो इसका यूज़ स्मॉल डोज से ही करें, मतलब कम से कम डोज से ही शुरू करें। अगर उससे आपको आराम नहीं मिलता है तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके इसकी डोज आप बढ़ा सकते हैं। अगर आप इस मेडिसिन को कंटिन्यूसली या काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहे हैं और आपको फ़ायदा दिखने लग रहा है, फिर अचानक से आप इसको नहीं बंद कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप इसको अचानक से रोकेंगे, इस मेडिसिन का यूज़ को रोकेंगे, तो आपको विड्रॉल सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, like seizures, aggressive behaviour and blurred vision जैसे आपको कई तरीके के सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। तो यदि आप सोच रहे हैं कि आपको ये मेडिसिन का यूज़ करना बंद करना है तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। अब ये medicine anxiety and panic disorder को ट्रीट करने के लिए यूज़ होती है। अगर हम एंजाइटी डिसऑर्डर को जानें तो बहुत सारा टेंशन जैसी फीलिंग आना, घबराना, फिजिकल चेंज में आपको हाई बीपी देखने को मिल सकता है, नींद ना आना, लेस स्लीपलेस नाइट आपको देखने को मिल सकती है, स्वेटिंग, आपके हाथ या पाँव में बहुत ज़्यादा पसीने होने लगते हैं, कपकपी आ जाएगी, आप घबराने लगेंगे। ये सारी चीज़ें एंजाइटी में आती हैं। अगर ये सारे सिम्टम्स आपको दिख रहे हैं तो आप इस टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं। अगर हम बात करें पैनिक डिसऑर्डर की, तो पैनिक डिसऑर्डर के केस में भी आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप उसके सिम्टम्स की बात करें तो बहुत ज़्यादा पसीना होना, सांस लेने में दिक्कत होना, कमजोरी पड़ जाना या शरीर या हाथ और पैर का नम पड़ जाना, सुन्न हो जाना, अगर ऐसे सारे सिम्टम्स आपको दिख रहे हैं तो आप ये मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये मेडिसिन आपको बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के नहीं मिलेगी, तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही ये मेडिसिन लें और यूज़ करने से पहले ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें। यदि आपका इससे पहले किसी और बीमारी या किसी और डिसऑर्डर का इलाज चल रहा है तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। होपफुली ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, थोड़ी बहुत नॉलेज मिली हो, तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और कमेंट में कोई भी क्वेरी रहती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.